जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये जो स्पेशल वीडियो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है बच्चों क्लास 11 के history यानी कि इतिहास के सब्जेक्ट लिए, ठीक है। क्योंकि आज की इस एक ही वीडियो में हम आपका history का जो पूरा का पूरा सिलेबस है उसे कवर करेंगे और हम उन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को बच्चों डिस्कस करेंगे जो आपसे पिछले 10 साल के प्रीवियस ईयर के जो आपके एग्जाम हो चुके हैं उनमें जो क्वेश्चन ज्यादातर आते ही रहते हैं, बार बार रिपीट होते रहते हैं, उनको यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो जो क्वेश्चन अभी आपके साथ में डिस्कस किया जाएगा उसके बहुत ज्यादा चांसेस है बच्चों आपके history के एग्जाम में आने के, ठीक है। और इसमें हम बात करेंगे आपके चैप्टर नंबर 7 के बारे में, चैप्टर नंबर 10 और चैप्टर नंबर 11 के बारे में, ठीक है। बाकी आपका जो चैप्टर नंबर सेकंड है, चैप्टर थर्ड है, चैप्टर फिफ्थ है, चैप्टर नंबर 6 है, इसके लिए पार्ट 1 ऑलरेडी मैंने आज ही अपलोड किया है, तो पार्ट 1 का लिंक आपको यहाँ पे दे देंगे, यहाँ से आप वीडियो को देख लेना या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना, ठीक है। इस वीडियो में हम आपके चैप्टर 10 एंड 11 के शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि 3 नंबर वाले क्वेश्चन भी कर लेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन यानी कि जो आपके बड़े वाले क्वेश्चन होते हैं 8 नंबर वाले, हम उन्हें भी कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए आपका जो चैप्टर नंबर 7 है उसका नाम है बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं, चैप्टर 10 है मूल निवासियों का विस्थापन, चैप्टर 11 है आधुनिकीकरण के रास्ते, ठीक है। तो इन सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो हर साल आपसे पूछे पूछे जाते हैं, ठीक है। एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि वीडियो अराउंड जो है वो आपकी 50 मिनट के आसपास की बनेगी, तो आप इस वीडियो को ना कंप्लीटली देख लेना। I am 110% sure कि इसके बाद में आपके इन तीनों ही चैप्टर से एक नंबर की बहुत ही बढ़िया तैयारी हो जाएगी आपके history के पेपर के लिए, ठीक है भाई। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारे चैप्टर नंबर फर्स्ट से। तो बच्चों सबसे पहला हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर 7, बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं, ठीक है। तो इसके हम 3 नंबर के क्वेश्चन भी कर लेंगे और 8 नंबर वाले दोनों के ही एक ही बार में हम बहुत अच्छे तरीके से समझने वाले हैं, ठीक है बच्चों। चलिए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न बहुत ही अच्छा सा है, बहुत ही आसान भी एक तरीके से हम ये कह सकते हैं। इसको हम छोटा करते हैं फिर शुरुआत करेंगे। देखिए सबसे पहला प्रश्न क्या है, यूरोप में मुद्रण क्रांति से आप क्या समझते हैं, यानी कि यूरोप में जो मुद्रण क्रांति थी इसकी शुरुआत कैसे हुई, किन परिस्थितियों में हुई थी, ठीक है। और इसके साथ ही जब यूरोप में जो मुद्रण क्रांति होती है तो इससे यूरोप में क्या परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसी क्वेश्चन को बच्चों दूसरे तरीके से पूछा जा सकता है, 15वीं तथा 16वीं शताब्दी में मुद्रण क्रांति का वर्णन कीजिए, या फिर 15वीं और 16वीं शताब्दी में यूरोप में जो मुद्रण क्रांति हुई इसका वर्णन कीजिए, ठीक है भाई। आइए देखते हैं। देखो पहले बात करते हैं मुद्रण क्रांति की शुरुआत के संबंध में। तो लिखेंगे इस तरीके से कि सबसे पहले जो मुद्रण क्रांति थी ये शुरुआत एकदम ऐसे ही नहीं होगी कोई कि कोई कोई प्रिंटिंग मशीन लेके आया और शुरुआत होगी, नहीं।
शुरुआत ऐसे होती है कि यूरोपीय लोग जो थे ये मुद्रण प्रौद्योगिकी के लिए चीनियों तथा मंगोली शासकों के ऋणी रहे, क्योंकि भाई जो मुद्रण प्रौद्योगिकी थी वो या तो चीनियों से या तो मंगोली शासकों से यूरोपियों ने ली थी, ठीक है। बेसिकली जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी सोलहवीं शताब्दी के शुरुआती दौर में, जिसमें तकरीबन 1455 में जर्मन मूल के एक बेसिकली वर्ग का नाम था जोहानिस गुटेनबर्ग। इन्होंने प्रिंटिंग प्रेस के संबंध में सबसे पहला छापाखाना खोला कहाँ पे, कहाँ पे, जर्मनी में, ठीक है। उन उनकी पहली ये जो कार्यशाला थी, यानी कि जो प्रेस होती है, उनका जो पूरा ऑफिस होता है, वहां पे जब ये इन्होंने पहले अपना छापाखाना खोला तो उसमें बाइबल जो कि उनका धर्म ग्रंथ है, उस धर्म ग्रंथ की 150 प्रांतियां छापी। क्यों छापी? ताकि लोगों को धर्म के बारे में सबसे पहले पता चले, ठीक है। और नॉर्मली जैसे प्रिंटिंग क्या कहती है कि एक घंटे में कम से कम मान लेते हैं अगर 10 बाइबल छाप लेती है तो उस समय में एक व्यक्ति 10 घंटे में एक बाइबल लिख पाता, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, दिन भी लग जाते थे, हफ्ते भी लग जाते थे। तो इससे क्या हुआ कि धर्म प्रचारक तेजी से फैलना शुरू हो गया था, ठीक है ना। तो नॉर्मल सी बात क्या है कि यूरोप में जो भी मुद्रण क्रांति होती है ये किसके लिए सबसे ज्यादा ऋणी रहते हैं, चीनियों के और मंगोलों के। शुरुआत होती है 1455 में जर्मन के जोहानिस गुटेनबर्ग के द्वारा पहला छापाखाना खोला गया, बाइबल की 150 प्रांतियां छपी, ठीक है। अब ये जो मुद्रण क्रांति आई बच्चों, इससे क्या क्या लाभ हमें मार्केट में देखने को मिले? तो सबसे पहला लाभ ये हुआ कि मुद्रित पुस्तकें उपलब्ध होने लगी और उनका क्रय बेचना संभव हुआ। यानी कि देखो, एक तो हमारे धर्म ग्रंथ वगैरह है वो ऐसे होते हैं जो किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा लिखे गए हैं, यानी कि जो मूल रूप में लिखे गए हैं उसे तुम बेच नहीं सकते, तो उसकी नकल करने के लिए मुद्रित पुस्तकें उपलब्ध होने लगी अब प्रिंटिंग प्रिंटिंग की वजह से, और अब आसानी से उन्हें बेचा जाना शुरू हो गया, ठीक है। पहले क्या था, जो छात्र थे वो अध्यापक द्वारा जो व्याख्यान दिए जाते थे, नोट्स दिए जाते थे, उसी पर निर्भर रहते थे, लेकिन अब वो मार्केट से बहुत सारी किताब नोट्स को खरीद सकते थे, ठीक है। पहले जो विचार थे, मत, जानकारी जो भी था वो उतनी तेजी से प्रसारित नहीं हो पाते थे मौखिक रूप से, लेकिन जब से प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ तब से ये सभी तेजी से प्रसारित होने लगे थे, ठीक है। अब जब मुद्रण बढ़ेगा तो सिंपल सी बात है नए नए विचारों को बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। नए नए विचारों को जो बढ़ावा देने वाली बुक हैं उनको कई हजारों सैकड़ों लाखों लोगों तक आप पहुंचा पाएंगे, ठीक है। अब पाठक जो था वो एकांत में बैठकर पुस्तकों को पढ़ सकता था, क्यों? क्योंकि वो आसान तरीके से उन्हें खरीद भी सकता था। ये सारी चीजें अब इससे लोगों के अंदर पढ़ने की आदत विकसित हुई और एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि धर्म के प्रचार की वजह से जो यूरोपीय लोग थे वो एकत्र हुए, उनके अंदर एकता की भावना आई और जो भी कमियां थी धर्म की वो भी लोगों को समझ में आने लगी थी, ठीक है भाई। और एक तरीके से अर्थव्यवस्था भी अच्छी हुई, ये सारी चीजें आ जाती हैं। तो शुरुआत कैसे होती है और इसके क्या लाभ निकल के सामने आते हैं, आई होप आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ गया हो। क्या बच्चों, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। अब सेकंड क्वेश्चन को भी आपको दो तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। कॉपरनिकसीय क्रांति का वर्णन कीजिए, सिंपल से ऐसे पूछेगा, या फिर ब्रह्मांड के प्रति कॉपरनिकस के सूर्य केंद्रीय सौरमंडलीय सिद्धांत तथा ईसाइयों में विश्वास में अंतर स्पष्ट करो। यानी कि ब्रह्मांड के प्रति एक तो है कॉपरनिकस का सूर्य केंद्रीय सौरमंडलीय सिद्धांत और एक है ईसाइयों का ब्रह्मांड के प्रति विश्वास। तो ये जो कॉपरनिकस का विश्वास है और ईसाइयों का जो विश्वास है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये हमें समझाना है। एक तरीके से कॉपरनिकस ये क्रांति को हम यहाँ पे समझा रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम ईसाइयों की बात कर लेते हैं। ईसाई जो लोग थे इनकी ब्रह्मांड के प्रति ये धारणा थी कि इस धरती पर जो भी मनुष्य है वो सभी के सभी मनुष्य पापी हैं। एक तरीके से ये जो पूरी की पूरी हमारी प्यारी सी पृथ्वी है, इनको ईसाई मानते थे कि ये पापों से भरी हुई है और पापों की अधिकता के होने के कारण ही ये स्थिर है, घूम नहीं रही है बल्कि अपने अक्ष पर ऐसी ही खड़ी हुई है, ठीक है। ईसाइयों का मानना था कि पृथ्वी जो है वो ब्रह्मांड के बीच में स्थित है, जिसके ओर अन्य जो खगोलीय ग्रह हैं छोटे मोटे वो पृथ्वी के चारों ओर घूम रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो कॉपरनिकस व्यक्ति थे इन्होंने इसकी घोषणा की कि नहीं भाई, ईसाइयों की ये धारणा गलत है, क्योंकि पृथ्वी समेत जितने भी छोटे छोटे ग्रह उपग्रह हैं वो परिक्रमा किसकी करते हैं, सूरज की करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ना कि अन्य ग्रह पृथ्वी की, ठीक है। कॉपरनिकस बेसिकली एक निष्ठावान ईसाई थे। वे अपनी नई खोज के कारण अपनी जो पांडुलिपि थी द रिवॉल्यूशन द रिवोल्यूशन, इसको प्रकाशित नहीं करना चाहते थे। क्या नाम था उनकी पांडुलिपि का? रिवॉल्यूशन सनिवश, ठीक है। इसको प्रकाशित नहीं करना चाहते थे। क्यों भाई? क्योंकि ये भी ईसाई हैं और इनकी ईसाइयों के प्रति इनकी बात अलग है, तो हो सकता है इनके बीच में विवाद हो जाएगा इसी वजह से। लेकिन जब इनके जीवन के अंतिम क्षण आए तो इन्होंने अपनी जो पांडुलिपि थी, जो उनका ग्रंथ वगैरह जो भी कह सकते हैं आप, वो दे एक व्यक्ति को जिसका नाम था जोसिम रिकेटस। इसको कहा कि देख मैं तो कुछ नहीं कर पाया, मैं इसे प्रकाशित नहीं कर पाया, लेकिन अब तेरे ऊपर ये जिम्मेदारी है कि मेरे जाने के पश्चात तो इसे पूरे विश्व में फैलाएगा। और आगे चल के ये होता भी रहा, वो फैली भी, ठीक है। अब कॉपरनिकस क्रांति को और आगे बढ़ाया कई सारे अन्य जो इतिहासकार थे, जैसे खगोल शास्त्री जोहानेस केपलर और गैलीलियो, इन्होंने अपने लेखों में ये बताया कि ये जो धर्मों में, ईसाई धर्म में स्वर्ग और पृथ्वी का जो अंतर बताया जाता है, इसमें कोई अंतर नहीं है, स्वर्ग नहीं है बल्कि पृथ्वी ही है, ठीक है। केपलर ने अपने ग्रंथ जिसका नाम था कॉस्मोग्राफिकल मिस्ट्री यानी कि खगोलीय रहस्यवाद, इसमें कॉपरनिकस के सूर्य केंद्रित सौरमंडलीय सिद्धांत को लोकप्रिय बनाया। किसने? केपलर के ग्रंथ ने। और ये सिद्ध हुआ कि वाकई में सूर्य के चारों ओर बाकी के छोटे छोटे जो ग्रह हैं पृथ्वी समेत वो उसकी परिक्रमा करते हैं। गैलीलियो ने भी अपने ग्रंथ जो था द ग्रंथ ऑफ मोशन, इसमें गति के सिद्धांत को स्पष्ट किया, ठीक है ना। तो ये सभी चीजें हैं। एक चीज मैं आपको बताऊं, जब आपका कोपरनिकस की क्रांति का क्वेश्चन तीन नंबर में आएगा तो आपको पता है कितना लिखना है, ये एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट जो है वो आपको आ, ये वाला लिखना है बस, ठीक है। लेकिन जब आपका आठ नंबर में प्रश्न आएगा तब आपको ये पूरा का पूरा लिखना है, ठीक है भाई। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। थर्ड क्वेश्चन ये है कि आठ नंबर का आपका ये प्रश्न आएगा बच्चों ज्यादातर, और प्रश्न हमारा ये है, यूरोप के सर्वप्रथम विश्वविद्यालय इटली में ही क्यों खोलेगा या फिर इटली में ही खोलने के पश्चात क्या हुआ था ये समझाना है, ठीक है। और इन विद्यालयों ने मानवतावादी जो विचारधारा थे, मानवतावादी जो विचार थे, इनके प्रचार प्रसार में किस तरीके से योगदान दिया था, ठीक है। तो आइए समझते हैं यूरोप के सर्वप्रथम विश्वविद्यालय इटली में ही खोले जाने के मेन कारण। आइए देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं, हेडिंग है यूरोप के सर्वप्रथम विश्वविद्यालय इटली में ही खोले गए थे। हुआ यूं था कि बीसवीं शताब्दी में पादुआ व बोलोनिया ये विश्वविद्यालय जो थे इटली के, ये विधि शास्त्र के अध्ययन के केंद्र बन चुके थे, ठीक है। अब इन नगरों के वाणिज्यिक के वजह से, अधिक व्यापार करने की वजह से यहाँ पे बहुत सारे वकीलों की, बहुत सारे जो नोटरी थे इनकी बड़े नोटरी यानी कि एक तरीके से जो भी हिसाब किताब रखता है वैसा बंदा, तो उसकी व्यापार में बहुत ज्यादा मांग होने लगी। तो ऐसे में पढ़ा लिखा बंदा चाहिए था, तो इसीलिए इन विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई। साथ ही यहाँ पर बहुत सारा अध्ययन किया जाता था। इस अध्ययन में मेन अध्ययन होता था कानूनी प्रक्रिया का अध्ययन, ठीक है। एक यहाँ पे विद्यालय था, आ, मतलब एक व्यक्ति थे फ्रांचेस्को पेट्रो, इनके प्रयत्नों से कानून रोमन संदर्भ में पढ़ा जाए पढ़ा जा सका एवं प्राचीन लेखकों की रचनाओं को भी आसानी से पढ़ा जा सका। किसकी मदद से? फ्रांचेस्को पेट्राक की वजह से। पेट्रो के स्थायी नगर निवास फ्लोरेंस में भी विश्वविद्यालय तथा मानवतावादी विचारधारा का प्रचार प्रसार हुआ था। तो इटली में ही सबसे पहले जो जो विश्वविद्यालय थे वो क्यों खोले गए थे? विधि शास्त्र के अध्ययन के केंद्र बने, वकील और नोटरी की बड़े पैमाने पर आवश्यकता थी, इसलिए व्यापार के नियमों की व्याख्या, विवाद को सुलझाने के लिए आवश्यकता थी, लोगों को पढ़ने के लिए भेजा जाना था इसीलिए, और कानूनी प्रक्रिया को अध्ययन करना था इसलिए, और साथ ही जो कानून था इसको रोमन संदर्भ में पढ़ा जाए इसीलिए भी, और साथ ही पेट्रो के स्थायी नगर के नगर निवास फ्लोरेंस को अच्छी तरीके से यहाँ पे मानवतावादी विचारधारा फैलाई जा सके इसके लिए, ठीक है। अब बारी आती है कि इन सभी ने मानवतावादी विचारधारा के प्रचार प्रसार में कैसे योगदान दिया, देखते हैं। देखो 19वीं शताब्दी में एक नई संस्कृति का जन्म हुआ जिसे मानवतावादी संस्कृति कहा जाता है, ठीक है। एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पे शायद थोड़ी सी मिस्टेक है, आ, नहीं ठीक है, क्योंकि देखो 19वीं शताब्दी में एक नई संस्कृति का जन्म हुआ था जिसे हम बोलते थे मानवतावादी संस्कृति। इससे पहले पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास में विश्वविद्यालयों में व्याकरण, अलंकार शास्त्र, कविता, इतिहास, नीति दर्शन ऐसे विषयों को पढ़ाया जाता था। तो इन विषयों को पढ़ाने वाले व्यक्ति को कहा जाता था मानवतावादी व्यक्ति। क्या बोलते थे ऐसे अध्यापकों को? मानवतावादी, ठीक है। अब ये जितने विषय होते थे ये कैसे होते थे? धार्मिक तो थे नहीं, जैसे व्याकरण है, अलंकार शास्त्र है, कविता, इतिहास, धार्मिक है नहीं है। ये किस पर थे? ये कौशल पर आधारित होते थे, जो कि व्यक्ति की चर्चा, डिबेटिंग जो, जो उसकी स्ट्रेंथ है उसको दर्शाता था, उसको विकसित करता था, ठीक है। मानवतावादी विचार प्रचार की इटली के जीवांत बौद्धिक नगरों का योगदान उल्लेखनीय है, ठीक है। यानी कि जब हम मानवतावादी विचार विचारधारा के प्रसार की बात करें तो इसमें इटली के जो बौद्धिक नगर हैं उनकी भी यहाँ पे बात आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक तो है पेट्रोक का, फ्लोरेंस का काफी प्रसिद्ध है, जो कि जिसे हम क्या बोलते हैं पेट्रोक, ये यहाँ के स्थानीय का निवास था। और भी यहाँ पे आ जाते हैं, जैसे कि एक फ्लोरेंस आ जाता है तो दो आ जाएंगे यहाँ पे, एक तो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा पेट्रोक फ्लोरेंस का और एक खुद फ्लोरेंस आ जाएगा, ठीक है। फ्लोरेंस की प्रसिद्धि में दो व्यक्तियों का अहम योगदान था। एक थे कलाकार जिनका नाम था दांते अलिगियारी। इनका कहना यह था कि ये जो फ्लोरेंस है यह किसी धार्मिक संप्रदाय विशेष से संबंधित नहीं है, मतलब ये व्यक्ति किसी से संबंध नहीं है। उन्होंने अपनी कलम धार्मिक विषयों पर चलाई, किसी एक धर्म का पक्ष विपक्ष नहीं लिया, बल्कि सभी को समान रूप से अपने धर्म के बारे में लिखा, अन्य धर्म के बारे में लिखा था इन्होंने। कलाकार जोटो, इन्होंने जीते जागते रूप चित्र बनाए और उनके बनाए चित्र पहले के कलाकारों की तरह बेजान नहीं थे, जिससे मानवतावादी विचारधारा और तेजी से फैलने लगी थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। और एक आधा पॉइंट आप चाहें तो यहाँ से देख सकते हैं मानवतावादी विचारधारा के संबंध में। ये एक दो पॉइंट जैसे लातनी शब्द ह्यूमनिस्ट की बात आ जाती है, ह्यूमैनिटाइज की बात आ जाती है, और भी एक आधा पॉइंट चाहे तो आप यहाँ पे अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं। बाकी मेन जो आंसर है बच्चों वो मैंने आपको यहाँ पे बढ़िया तरीके से समझा दिया, ठीक है। तो इटली में सर्वप्रथम जो विश्वविद्यालय खोले गए थे इसकी बात यहाँ से शुरू होती है और इसके बाद में प्रचार प्रसार की बात आती है तो यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। अब एक चीज आपको याद रखनी है, रेनेसा व्यक्ति कौन थे? बेसिकली एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास अनेक रुचियां, अनेक हुनर। फॉर एग्जाम्पल कोई एक व्यक्ति विद्वान है, वो विद्वान होने के साथ कूटनीतिज्ञ भी है, राजनीतिक शास्त्र, धर्मशास्त्रिक है और वो कलाकार भी है, जिसके पास बहुत सारी रचनाएं हो, बहुत सारा हुनर हो, उसको बोलते थे रेनेसा व्यक्ति, ठीक है। चलिए अब बारी आती है क्वेश्चन नंबर हमारे सेकंड की, मतलब थर्ड फोर्थ है बेसिकली। पंद्रहवीं तथा सोलहवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति का वर्णन कीजिए। ये प्रश्न बच्चों आठ नंबर में आता है ज्यादातर, ठीक है। उसके बाद पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति का वर्णन कीजिए। तो भाई पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति कैसी थी या फिर पुनर्जागरण काल में कैसी थी, इसके बारे में हमें यहाँ पे वर्णन करना है। आइए एक एक करके अच्छे से सारी चीजों को समझते हैं। देखो पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति इस तरीके से।
हुआ कुछ यूं था कि इनकी स्थिति हम ये कह सकते हैं कि अच्छी नहीं थी ज्यादातर महिलाओं की, क्योंकि महिलाओं को व्यक्तित्व और नागरिकता यानी कि समाज में एक नागरिक जैसे घूम सकता है, विचार वगैरह जो होते हैं उसकी स्वतंत्रता, हमेशा महिलाओं को इन सभी से दूर रखा गया था। ठीक है, सार्वजनिक जीवन में अभिजात व संपन्न परिवारों की पुरुषों का प्रभुत्व ज्यादातर देखा जाता था और घर परिवार के मामले में भी यही निर्णय लिया करते थे। साथ ही महिलाओं को कारोबार में किसी भी तरीके का कोई भी अधिकार देने, परामर्श देने का अधिकार नहीं हुआ करता था, यानी कि पुरुष ही सारे निर्णय लिया करते थे घर परिवार के मामले में या समाज के मामले में हो, और महिलाओं को अपने पति को या फिर कारोबार में या घर में किसी भी परामर्श को देने का अधिकार नहीं हुआ करता था। ठीक है, महिलाओं को महिलाओं का जो दहेज होता था ये पुरुष उसे अपने व्यापार में लगा लिया करते थे। ठीक है, और कई परिवार तो ऐसे थे जिन्हें ये लगता था यार हम तो दहेज नहीं बना पाएंगे, नहीं उत्पन्न दे पाएंगे, तो इसीलिए वो अपनी लड़कियों के क्या करते थे, मठों में रहने वाली भिक्षुणियां बना दिया करते थे। ठीक है, के बाद में सार्वजनिक जीवन में अगर हम बात करें तो महिलाओं की भागीदारी बहुत ही ज्यादा कम हुआ करती थी, उन्हें परिवार तक ही सीमित माना जाता था। ठीक है, महिलाएं हो गई, लड़कियां हो गई, इनको शिक्षा भी नहीं दी जाती थी। ठीक है, इन्हीं के विपरीत कुछ महिलाएं बच्चों ऐसी थी जिन्हें जिनको आ, मतलब कि आर्थिक अधिकार या फिर जो व्यापारिक महिलाएं थी उनकी स्थिति अच्छी थी। इस बारे में एग्जाम्पल है वेनिस निवासी कसांद्रा फेदेल का। ये यूनानी और लातिनी भाषा के विद्वान थे। इन्होंने कहा कि ये लिखा, महिलाओं को ना तो शिक्षा पुरस्कार देती है ना ही किसी सम्मान का आश्वासन देती है, तथापि प्रत्येक महिला को सभी प्रकार के शिक्षा प्राप्त करने की इच्छा रखनी चाहिए और उसे ग्रहण करना चाहिए। लोग क्या कहते हैं, महिलाओं के लिए शिक्षा ना तो जरूरी है, ना तो उसे पुरस्कार देगी, ना तो सम्मान देगी। ये गलत है। वेनिस निवासी कसांद्रा फेरेल कहती हैं कि हर एक महिला को इच्छा रखनी चाहिए और प्राप्त करे। एक है मंटुआ की मर्चेसा इसाबेल दी इस्ते, इन्होंने अपने पति की अनुपस्थिति में अपने राज्य पर ही शासन किया था। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं जो बड़े वर्गों की महिलाएं थी उनकी स्थिति अच्छी थी, लेकिन निम्न वर्ग की महिलाओं की स्थिति उतनी अच्छी नहीं थी। ठीक है भाई, तो ये पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति समझ में आ गई, या फिर पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति, दोनों तरीके से पूछा जाएगा तो आप ऐसे आंसर लिख देंगे। ठीक है, अब इस क्वेश्चन, इस चैप्टर का बहुत बड़ा क्वेश्चन है बच्चों, इसमें से मैं बताऊं आपके तो तीन तीन नंबर के तीन क्वेश्चन भी निकल जाएंगे और आठ आठ नंबर के दो क्वेश्चन भी निकल जाएंगे। अभी समझाता हूं कैसे। क्वेश्चन ये है, ईसाई धर्म के अंतर्गत वाद विवाद को लेकर मार्टिन लूथर किंग के योगदान का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो हमारा ये जो हमसे क्वेश्चन पूछा गया है इसका मेन आंसर हमारा अभी दो मिनट बाद शुरू होगा, लेकिन उससे पहले हम ये समझेंगे कि आखिर ईसाई धर्म में जो वाद विवाद था आखिर ये था क्या। ठीक है, और इसी को पता है कैसे पूछा जा सकता है बच्चों आपसे, एक शब्द आपने सुना होगा प्रोटेस्टेंट, ठीक है, सुधारवाद, ये क्या था इसका वर्णन कीजिए इस तरीके से भी, ठीक है। चलिए, हुआ यूं था, देखो पंद्रहवीं और आरंभिक सोलहवीं शताब्दी में उत्तरी यूरोप के जो विश्वविद्यालय थे इनमें अनेक विद्वान मानवतावादी विचारधारा की ओर आकर्षित होने लगे थे। अब जब ये लोग इसकी तरफ आकर्षित होने लगे तो यहाँ पे हुआ क्या कि ईसाई मानवतावादी बन गए। मतलब उत्तरी यूरोप में मानवतावाद मानवतावाद ने ईसाई चर्च के अनेक सदस्यों को आकर्षित किया और उन्हें मानवतावादी बनने पर मजबूर किया। मजबूर नहीं, मतलब उन्हें अच्छा लगा तो वो बन गए, ठीक है। और उन्होंने ये कहा कि अरे ईसाइयों, पुराने तुम्हारे जो धर्म ग्रंथ हैं उसमें जो तरीके बताए गए हैं उन ध, उन धार्मिक तरीके वो जो पालन करने हैं उनको कीजिए और कर्म कांडों को त्यागो। यानी कि ये क्या बताता है कि उत्तरी यूरोप में मानवतावाद जो था इसने ईसाई चर्च के अनेक सदस्यों को आकर्षित किया और ये बताया कि देखो तुम्हारे जो धर्म ग्रंथ है पुराने उसमें ईश्वर की प्राप्ति के लिए जो तरीके बताए गए वो अपनाओ, ना कि वो जो तुम्हें तुम्हारे बड़े बड़े पुजारी वगैरह ने जो कर्मकांड बताए हैं उसे अपनाओ, उसे मत अपनाओ, ठीक है ना। जो आपके ग्रंथ वगैरह है उसमें जो चीजें बताई उसे अपनाओ, ठीक है। यहाँ पे ये कहा गया कि तुम ईश्वर में विश्वास रखो, ठीक है। ईश्वर को मनुष्य बताते थे, किसी भी व्यक्ति को अपना जीवन मुक्त रूप से चलाने की पूरी आजादी है, मनुष्य को अपनी खुशी इसी वर्तमान विश्व में ढूंढनी चाहिए, ये कहना था ईसाई मानवतावादियों का। और इसी वजह से दोनों के बीच में ईसाई ईसाई के अंदर ही जो था वो क्या हो जाता है, विवाद हो जाता है, ठीक है। ईसाई मानवतावादी इंग्लैंड के थॉमस मोर और हॉलैंड के इरेम्स, इनका मानना ये था कि ये जो चर्च है ना, ये भाई एक ना ऐसी संस्था बन गई है, एक लालची और साधारण सी, जो बात बात पर लोगों को लूटती रहती है। और किस आधार पे? पाप स्वीकारोक्ति दस्तावेज के नाम के आधार पे। क्यों भाई? क्योंकि ये मानते हैं कि एक सेकंड, अरे इतनी जल्दी कहाँ जा रहा है भाई, आ, एक सेकंड, हाँ, ये मानते हैं कि ये जो पाप स्वीकारोक्ति दस्तावेज है ना, ये ऐसा दस्तावेज है जो लोगों को छोटे से छोटे, बड़े से बड़े पाप से मुक्ति दिलवा सकता है, ठीक है। संभवतः प्रथम ईसाई रोमन सम्राट जिनका नाम था कॉन्स्टेंटाइन, इनके द्वारा एक न्यायिक और वित्तीय शक्तियों पर पादियों पर यह दावा किया गया कि मानवतावादी विद्वान ये दर्शाने में सफल रहे कि ये दस्तावेज असली नहीं है, बल्कि जालसाजी में बनाया गया था केवल राजाओं की खुशी के लिए, इसीलिए कहा गया है, ठीक है। तो ये विवाद है किसका, जो ईसाई लोग थे इनके बीच का। तो ईसाई धर्म में अंतर्गत वाद विवाद क्या है, ये वाद विवाद है। और इसमें एक दो पॉइंट आप चाहे तो लिख सकते हैं। अब जो हमारा मेन क्वेश्चन है बच्चों कि इसमें मार्टिन लूथर किंग के योगदान का वर्णन कीजिए, वो हमारा शुरू होता है यहां से, ठीक है। और मार्टिन किंग लूथर के संबंध में हम इसे प्रोटेस्टेंट सुधारवाद के रूप में भी जानते हैं। हुआ यूं था, मार्टिन लूथर किंग 1517 में एक जर्मन युवा भिक्षु थे इन्होंने क्या किया कि देखा यार इस तरीके से तो बात बनेगी नहीं, जो विवाद चल रहा है, तो इन्होंने एक चर्च थी जिसका नाम था कैथोलिक चर्च, इसके विरुद्ध इन्होंने छेड़ दिया अभियान। अब जब अभियान छेड़ा तो इन्होंने कहा कि हर एक ईसाई को या फिर हर एक मनुष्य को अगर ईश्वर से अपना संपर्क साधना है तो उसके लिए उसे किसी चर्च, किसी पादरी की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, उन्होंने किसने, मार्टिन लूथर किंग ने अपने अनुयायियों को यह आदेश दिया कि देखो तुम ईश्वर में पूर्ण विश्वास रखो, क्योंकि केवल तुम्हारा विश्वास ही तुम्हें एक अच्छा जीवन देगा और स्वर्ग में प्रवेश दिला सकता है। ये जो तुमसे कर्म कांड करने की बात कहते हैं चर्च के पादरी वगैरह, इसकी तुम्हें जरूरत नहीं है। और इसी आंदोलन को नाम दिया गया बच्चों प्रोटेस्टेंट सुधारवाद। ठीक है, अब ये जो आंदोलन था वो केवल एक ही जगह तो रहा नहीं, अब ये आंदोलन जर्मनी, स्विट्जरलैंड यहां तक भी पहुंच गया। तो इसकी वजह से चर्च ने क्या किया, पोप से और कैथोलिक चर्च से अपने संबंध समाप्त कर दिए। लूथर ने आह्वान किया जर्मनी शासकों का और कहा कि तुम इस किसान विद्रोह का दमन करो। ठीक है, अब ये जो आंदोलन था बच्चों, ये वाकई में प्रोटेस्टेंट सुधारवाद आंदोलन सफल हुआ। कैसे? क्योंकि यूरोप के अनेक छात्रों की तरह फ्रांस में भी, मतलब अनेक छात्र क्षेत्र एरिया की तरह ही फ्रांस में भी कैथोलिक चर्च ने प्रोटेस्टेंट लोगों को अपनी पसंद के अनुसार उपासना करने की छूट दे दी। यानी कि जो लोग इस आंदोलन में शामिल होते थे उन्होंने उनसे कहा कैथोलिक चर्च ने, देखो हम खत्म नहीं होना चाहते, हम ऐसा है कि तुम मतलब कि ऐसे अपना धर्म कुछ भी चुन लो, ऐसे घबरा गए थे। इसीलिए क्या किया, जो आंदोलन में शामिल थे कहा कि तुम अपने धर्म से धर्म चुन सकते हो। ठीक है, इंग्लैंड के शासकों ने पोप से अपने संबंध तोड़ दिए। इसके उपरांत राजा रानी इंग्लैंड के चर्च, इंग्लैंड की चर्च जो थी इसके प्रमुख बन गए। पोप की जो एक स्थिति थी वो समाप्त हो गई तरीके से। ठीक है, कैथोलिक चर्च ने स्पेन और इटली में पादरियों पादरियों ने सादा जीवन और निर्धनों की सेवा पर जोर देना शुरू कर दिया। स्पेन में प्रोटेस्टेंट सुधार प्रोटेस्टेंट लोगों से संघर्ष करने के लिए इग्नेशियस लोयोला ने 1540 में सोसाइटी ऑफ जीसस नाम रख, याद रखेंगे कब, स्पेन में प्रोटेस्टेंट लोगों से संघर्ष करने के लिए इग्नेशियस लोयोला ने 1560 1540 में किस सोसाइटी का नाम, किस सोसाइटी की स्थापना की थी, सोसाइटी ऑफ जीसस। इसके अनुयायी थे जेसुइट कहलाते थे। उनका मतलब ये था कि उनका ध्येय, उनका कर्तव्य ये था कि जो निर्धन है इनकी सेवा करें और दूसरी संस्कृतियों के बारे में ज्यादा ज्यादा ज्ञान को और तेजी से बढ़ाएं। ठीक है भाई, तो 24 मिनट के अंदर हमारा एक चैप्टर कंप्लीट हुआ है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि वीडियो एक घंटे की बनेगी। वैसे तो मैंने आपको 50 मिनट बोला था, लेकिन मुझे तो लगता है कि एक घंटे की बन जाएगी। ठीक है।
तो आपका जो पहला वाला चैप्टर था बच्चों, यानी कि इस वीडियो का वैसे तो चैप्टर सेवन है, बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं, इसका हर एक क्वेश्चन, यूरोप में मुद्रण क्रांति कैसे शुरुआत होती है और इसके लाभ क्या थे, कोपरनिकस की क्रांति की बात आती है तो ये भी बढ़िया तरीके से आपको समझाया मैंने, ठीक है। यूरोप के सबसे पहले विश्वविद्यालय इटली में क्यों खोले गए थे और इसने मानवतावादी विचारधारा में कैसे प्रसार में योगदान दिया था। एंड उसके बाद में पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में जो महिलाएं थी उनकी स्थिति कैसी थी, इसके बारे में ये सारे आपको बता चुका हूँ। ईसाई धर्म के अंतर्गत वाद विवाद क्या था, तो वाद विवाद के लिए आप इतना लिखेंगे। उसके बाद प्रोटेस्टेंट सुधारवाद की बात आ जाएगी, मार्टिन लूथर किंग की बात आ जाएगी, तो आप इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है। तो अब हम 10 सेकंड का ब्रेक लेते हैं, तब तक के लिए ओके। चलिए, तो अब हमारा क्वेश्चन नंबर आएगा जो मतलब चैप्टर टेन है, ओके। चलिए चैप्टर टेन है बच्चों, मूल निवासियों का विस्थापन, ठीक है, जिसमें हम मेनली उत्तरी अमेरिका और एक 10% भाग है आपका चैप्टर का ऑस्ट्रेलिया के बारे में, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न जो कि ज्यादातर आपसे पूछा जाता है, अमेरिका के लिए फ्रंटियर के क्या मायने, ठीक है, अमेरिकियों के लिए जो फ्रंटियर शब्द है इसका क्या मतलब है, या फिर वो ये जो फ्रंटियर एक एरिया टाइप है व्हाटएवर जो भी है, इसका मतलब क्या था, ये सब। तो ज्यादा नहीं, तीन नंबर का यह प्रश्न आता है ज्यादातर पेपर, ठीक है। देखो हम सभी को पता है कि यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका जो है ये 18वीं शताब्दी के अंत में अपने अस्तित्व में आता है, ठीक है। और जैसे ही ये रियलिटी में स्वतंत्र रूप में आता है तो ये इसने क्या किया, पश्चिम की ओर बढ़ना शुरू कर दिया, यानी कि जिस स्थिति में ये आज है वो पहले नहीं था, पहले वो पश्चिम, पश्चिम की तरफ कम था, लेकिन आज वो पश्चिम में ज्यादा है। तो उसने शुरुआत से ही अपने आप को पश्चिम की ओर बढ़ाना शुरू कर दिया। बेसिकली अमेरिकियों के लिए फ्रंटियर का एक मेन मतलब ये था कि अपनी जो यानी कि अमेरिका की जो पश्चिमी सीमा है इसे और तेजी से बढ़ाना, तो इसीलिए अमेरिका की पश्चिमी सीमा यानी कि फ्रंटियर और तेजी से बढ़ती चली गई, ठीक है। जैसे जैसे इसका विस्तार हुआ तो अमेरिकन लोगों ने क्या किया, बहुत सारी जमीनों को खरीदा और युद्ध किए या फिर जबरदस्ती जो था उसको कब्जा कर लिया। तो इस तरीके से वो अपना विस्तार करते चले गए। कई बार जो अमेरिकी लोग थे ये क्षेत्रों को खरीदते थे या बेचते थे तो वहां के मूल निवासियों से स्वीकृति भी नहीं लेते थे, और अगर मूल निवासी कुछ बात बोलते भी थे तो उन्हें मौत के घाट उतार दिया करते थे, ठीक है। ये चीजें आ जाती हैं। उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका की जो पश्चिमी सीमा थी यानी कि फ्रंटियर, इसके खिसकने खिसकने के साथ साथ वहां के स्थानीय सरहद वासियों के पीछे की तरफ मुड़ने हेतु उन्हें विवश किया गया एक तरीके से, ठीक है। यानी कि ये जैसे पश्चिमी तरफ खिसकती गई वैसे ही वैसे वहां के जो स्थानीय सरहदवासी थे उनको पीछे की तरफ जाने के लिए मजबूर किया गया, ठीक है। तो ये बात है। तो अमेरिका के लिए जो फ्रंटियर है इसके ये मायने हैं, सिंपल सा क्या, तेजी से विकास करो, किसकी तरफ, पश्चिम की ओर, ठीक है। यानी कि एक तरीके से फ्रंटियर क्या है, अमेरिका की अस्तित्व के बाद में आने पर पश्चिमी सीमा का बढ़ना, यही फ्रंटियर कहलाता है, जिसके लिए इसने बहुत से अन्य तरीके अच्छे और बुरे सभी तरीके अपनाए थे, ठीक है।
चलिए अब आ रही आती है क्वेश्चन नंबर सेकंड की। ये प्रश्न बच्चों आपका आठ नंबर का याद रखना। प्रश्न ये है, संयुक्त राज्य अमेरिका के मूल बाशिंदों को उनकी जमीन से बेदखल क्यों करा दिया गया या फिर क्यों कर दिया गया, और साथ ही उत्तरी अमेरिका के मूल बाशिंदों को जमीन से बेदखल करने के लिए कौन कौन से तरीके अपनाए गए। ठीक है, एक तो बेदखल किया क्यों गया और दूसरा कौन कौन से तरीके जो हैं वो अपनाए गए थे। दो क्वेश्चन है आपके एक साथ, ठीक है, तो आइए समझते हैं क्या था। देखो जब हम बात करते हैं बेदखल क्यों किया गया इसके बारे में, तो देखो ब्रिटेन और फ्रांस से कुछ ऐसे अप्रवासी आए थे या फिर प्रवासी कह सकते हो, जो छोटे होने के कारण अपने मूल देश में यानी कि ब्रिटेन में जायदाद का हिस्सा उनको नहीं मिलता, ठीक है ना। तो इसलिए क्या किया, वो आगे कहाँ पे, अमेरिका में। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अमेरिका में खुद को मालिक बनाने के लिए ऐसी फसलें उगाई जो यूरोप में नहीं उगाई जाती थी और फिर यूरोप में ही उनको बेचकर मुनाफा कमाना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ऐसे ये धीरे धीरे करके मालिक बनना मालिक बनते चले गए, ठीक है। अब इनके सामने ना एक सबसे बड़ी चुनौती ये थी कि यहाँ के जो मूल बाशिंदे थे ये इनको बेसिकली बेदखल करना चाहते थे क्योंकि ये इनके काम में थोड़ा रोड़ा उत्पन्न कर रहे थे, ठीक है। तो मूल बाशिंदे जो थे वो यहाँ से जाना नहीं चाहते थे। अब यो जितने भी ब्रिटेन और फ्रांस के ये जो प्रवासी थे छोटे छोटे, जिन जिनको की जायदाद में हिस्सा नहीं मिलता था, मालिक बनना चाहते थे, जिन्होंने फसल उगाई यूरोप, जो यूरोप में नहीं उगाई जाती थी उसको बेच के मुनाफा कमाया, इनका ये मानना था कि ये जो मूल बाशिंदे हैं ना, ये जमीन को उतना उपयोग नहीं कर पाते जिनका करना चाहिए। इसीलिए ये कहा गया यहाँ पे कि जो मूल बाशिंदे हैं, आप सभी को पता है जैसा कि उत्तरी अमेरिका के जो मूल बाशिंदे उनकी विशेषता क्या है कि वो अपने जमीन के लिए ज्यादा कुछ हाथापाई नहीं करते हैं, उनको बस जो खाने को मिल जाए उस जमीन से बस वही है। फिर चाहे उनके पास दस एकड़ पचास एकड़ जमीन हो, डज नॉट मैटर, खाने का खाना मिल रहा है बहुत है उनके, ठीक है। तो इसीलिए ब्रिटेन और फ्रांस के जो प्रवासी थे ये कहते थे भाई हम इनको बेदखल करेंगे इनकी जमीन से, ठीक है, क्योंकि ये मानते थे अरे मूल बाशिंदे तो आलसी हैं, ये सिर्फ और सिर्फ अपने खाने पीने के लिए उगाते हैं, बल्कि इन्हें तो बाजार उत्पादन हेतु शिल्प कौशल हेतु उगाना चाहिए और अच्छा खासा पैसे कमाना चाहिए, ऐसे तो करते ही नहीं, ठीक है। और ये कहा अरे ये तो मूल निवासी हैं, पता नहीं भाषा कैसे बोलते हैं, इनको अंग्रेजी सीखना चाहिए, ठीक है, और इनको ढंग के कपड़े यानी कि ऐसे कपड़े जो यूरोपीय लोग पहनते हैं वैसे कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है। एक तरीके से ये जो फ्रांस और ब्रिटेन के लोग थे इनका मानना ये था अरे मूल निवासी क्या है, ये तो बस मर खपने लायक है, इनको तो हम यूं ही भगा देंगे और अपना कब्जा कर लेंगे, पूरी तरीके से हमारा राज होगा, इसीलिए ये लोग इनको भगाना चाहते थे, ठीक है। तो इसलिए मूल बाशिंदों की बेदखली करनी शुरू कर दी गई। अब तरीके क्या क्या अपनाए गए, तो सबसे पहला तरीका ये अपनाया गया कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने क्या किया कि अपनी बस्तियों का विस्तार करना शुरू कर दिया। तो इसी बीच जमीनों की बिक्री के समझौते पर दस्तखत कराने के बाद भी मूल निवासियों को वहां से हटने के लिए प्रेरित या बाध्य किया गया। यानी कि देखो, जब संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि फ्रंटियर के अभी तौर पे हमने देखा था अपना विकास कर रहा था, बस्तियां बना रहा था, तो ऐसे में उसने ये देखा कि ये मूल निवासी हैं, हमने पहले तो इसे साइन करवा रखा है कि हम आपको हटाएंगे नहीं यहाँ से, लेकिन फिर भी जबरदस्ती उनको मजबूर किया गया, ठीक है, हटाने के लिए। और कुछ को ये कहा गया कि हमको हम आपको पैसे देंगे, लेकिन वो पैसे कम थे और किसी किसी को तो पैसे दिए भी नहीं जा रहे थे, धोखे से जमीन को हड़प लिया जा रहा था, ठीक है। एक कबीला था जिसका नाम था चिरोकी कबीला, ये थोड़ा हठी था, क्यों? क्योंकि ये नहीं चाहता था वहां से हटे, काफी मजबूत भी था, तो इसके लिए अमेरिका को यहाँ पे फौज लगानी पड़ी थी, ठीक है। और कई बार अमेरिका जो था ना, वो ये देखता था कि यार बहुत ज्यादा हो गया, एक काम करते हैं कि इनको थोड़ी जमीन दे ही देते हैं, तो स्थायी तौर पर उन्हें जमीन दे देते थे। लेकिन अगर अमेरिका को ये पता चल गया गलती से यहाँ पे कहीं पे कोई खनिज जैसे सीसा, सोना, तेल या खनिज या जो भी इंपॉर्टेंट मिनरल है वो अगर मिल गया तो कहेगा निकलो निकलो यहाँ से, कुछ नहीं है कुछ नहीं है, ये हमारी अब जगह हो गई, हम यहाँ से खनिज निकालेंगे। तो स्थायी तौर पे दे तो देते थे, लेकिन ऐसा रियलिटी में था नहीं। मूल निवासियों को कैद करके जो उनका बेसिकली उनकी बातों को नहीं मानते थे, उनको कैद करके क्या रखा जाता था, रिजर्वेशन में बंद करके रखा जाता, ठीक है। तो ये स्थिति थी मूल निवासियों के बारे में। तो मूल निवासियों को बेदखल क्यों किया गया और बेदखल करने के क्या क्या जो तरीके थे वो अपनाए गए, उस बारे में ये सारे पार्ट आप लिख देंगे, ठीक है। चलिए अब बारी आती है हमारे अगले क्वेश्चन की। सन 1970 के दशक में आई बदलाव की लहरों के कारण ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों के जीवन पर भी प्रभाव पड़ा, वर्णन कीजिए। बिल्कुल ठीक बात भाई कि 1970 के दशक में जो बदलाव आए इसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया में जो मूल निवासी थे इस पर बहुत ही ज्यादा इनका प्रभाव पड़ा था। इस बदलाव की लहर का क्या प्रभाव पड़ा था समझिए। तो देखते हैं ऑस्ट्रेलिया में बदलाव की लहर, ठीक है। तो था क्या, देखो ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को एक नए रूप में लोगों की समझने की चाहत जागने लगी, ठीक है। मूल निवासियों को अपनी जमीन के साथ संबंध आदर, अपनी जमीन के संबंध में इन्हें आदर से देखा जाने लगा। मूल निवासियों को विशिष्ट सुसंस्कृत वाले समुदाय के रूप में भी देखा जाने लगा था, ठीक है। ये चीजें आने लगी, यानी कि नए रूप में समझना, उनका आदर करना और उनकी संस्कृति को एक नए समुदाय के रूप में समझना, ये हुआ। मूल निवासियों ने अब अपना इतिहास लिखना शुरू कर दिया था, ठीक है। साथ ही तकनीकी संस, नई संस्कृति के इनकी जो संस्कृति थी मूल निवासियों की, इनका अध्ययन किया जाने लगा। इनके लिए विश्वविद्यालय विभाग खोले गए जहाँ पे इनकी संस्कृतियों को, कलाकृतियों को संग्रहालय में संकलित करके रखा जाने लगा। मूल निवासियों के धरोहर जैसे कि उनकी कथाएं, कपड़ा, साजी, चित्रकार, हस्तशिल्प, इन सभी को सजा सजा के रखा जाने लगा क्योंकि ये कम होने लगे थे, ठीक है। साथ ही इनकी एक पहचान थी कि ये ना प्रकृति और जलवायु को अपने आप ही समझ सकते थे, अपने माइंड बेस पे कैलकुलेट कर सकते थे। तो उस पद्धति को पहचाना गया और आज भी वहाँ पे ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं चलती है, बल्कि एक माइंड बेस पर ही सारा काम होता है, ठीक है। मूल निवासियों की संस्कृति को एक नए आदर के रूप में देखा जाने लगा, ठीक है। अब हुआ यहाँ पे ये कि 1974 में फैला बहुसंस्कृतिवाद, यानी कि एक नीति जो मूल यूरोपीय और एशियाई प्रवासियों के संस्कृतियों का समानादन करना था, ये फैल गई। यहाँ पे एक जमीन थी जिसका नाम था ऑस्ट्रेलिया जमीन टेरा न्यूलिशियस, इसको क्या बोलते हैं टेरा, यहाँ पे टेरा न्यूलिशियस बोलते हैं इसको। इसका नाम क्या था कि एक नीति जो किसी की भूमि नहीं होती थी उसको टेरा न्यूलिशियस बोलते थे, ठीक है। तो 1970 के दशक में जब संयुक्त राष्ट्र संघ और दूसरी अंतरराष्ट्रीय एजेंसियों की बैठकों में मानवाधिकार शब्द जब सुनाई पड़ने लगा तो ऑस्ट्रेलिया जनता को यह एहसास हुआ कि संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, न्यूजीलैंड ये सभी ऑस्ट्रेलिया में यूरोपीय लोगों के द्वारा किए गए भूमि अधिग्रहण को औपचारिक बताने के लिए मूल निवासियों के साथ में समझौता पत्र करना चाहते, लेकिन ये तैयार नहीं थे, ठीक है। अब इससे दो निर्णय ले लिए गए, क्या क्या कि इन मूल निवासियों ने कहा कि हमारी बात पर ध्यान दिया जाना चाहिए, मूल निवासियों की जमीन के साथ में जो कि उनके लिए पवित्र है और उनका ऐतिहासिक संबंध है, उनका आदर करो, अनादर मत करो। साथ ही पिछली गलतियों को धोया नहीं जा सकता है, लेकिन गोरे और रंग बिरंगे लोगों को अलग रखने की कोशिश करके बच्चों के साथ अन्याय किया है, उसके लिए सार्वजनिक रूप से माफी मांगनी होगी, तभी हम ऑस्ट्रेलियाई लोग तुम लोगों को माफ करेंगे। ये कुछ बातें थी, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में जो बदलाव की लहर आई वो कुछ इस तरीके से, इस तरीके की थी, जो कि मैंने आपको बढ़िया तरीके से यहाँ पे समझा दी है, ठीक है। और तो यहाँ पे ये वाला जो हमारा चैप्टर था बच्चों, चैप्टर नंबर टेन मूल निवासियों का विस्थापन, ये हो जाता है कंप्लीट, ठीक है। तो इसको तो हमने काफी जल्दी अराउंड पंद्रह मिनट में कंप्लीट कर लिया है ना। लेकिन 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 अभी इसके एक दो क्वेश्चन मैं आपको और भी दिखा दिखा देता हूँ, ठीक है। ये रही मूल निवासियों के विस्थापन के बारे में। एक क्वेश्चन ये बनेगा, उत्तरी अमेरिका के जो मूल निवासी थे इनकी विशेषताओं के बारे में समझाओ, या फिर इनकी रहन सहन संबंधी जो खान पान की विशेषताएं, इसका उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो बेसिकली जो मेन बात है वो इतनी है, कैसी कि ये जो लोग थे वो नदी घाटी के साथ जो बने गांव हुआ करते थे, यहाँ पर रहा करते थे समूह बनाकर, ठीक है। ये मछली और मांस खाया करते थे और सब्जियां वगैरह, मकई वगैरह इसको उगा लिया करते थे, ठीक है। और साथ ही ये अक्सर मांस की तलाश में लंबी लंबी यात्राओं पर भी जाते थे। मेनली जो बाइसन यानी कि जंगली भैंस हुआ करती थी, इसकी तलाश में बहुत बड़े बड़े मैदानों तक, घास के मैदानों तक चले जाया करते थे, ठीक है। ये घोड़े जो हुआ करते थे शिकार वगैरह के लिए स्पेनी आबादकारों से खरीदते थे, लेकिन एक चीज इनकी बढ़िया थी कि ये केवल उतने ही जानवर मारते थे जितने की इनको आवश्यकता पड़ती थी।
ठीक है, तो ये किसके बारे में, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासियों के बारे में। उसके बाद उनकी परंपराएं होती थी कुछ, कि इनके पास जमीन का नियंत्रण का कोई मुद्दा नहीं होता था, ठीक है, उनको जमीन से उनकी मिलकत कोई जरूरी महसूस होती नहीं थी। क्यों भाई? क्योंकि उनसे जो भोजन मिल जाता था ये उसी में संतुष्ट होते थे, ठीक है। इनके लिए जो भी महत्वपूर्ण इनको चीजें चाहिए होती थी वो इनको उपहार के स्वरूप में मिली जाया करती थी। चीजें उन्हें खरीदने की बजाय हमेशा उपहार के तौर पर मिल जाती थी। भाषा तो उन्हें बोल दी जाती थी, लिखी होती नहीं थी, ये धरती को पढ़ सकते थे, ये सारी चीजें, ठीक है। और भी छोटे छोटे यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि उत्तरी अमेरिका के लिए भौगोलिक स्थिति का वर्णन करो, तो विस्तार कैसे हुआ, पश्चिमी के पश्चिमी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र, दक्षिणी, खनिज, कृषि, ये, ये सारी चीजें आ जाती हैं। तो आप चाहें तो इसको पढ़ लेना। उत्तरी अमेरिका और यूरोप के बीच में कैसा कैसा व्यापार था, तो सत्रहवीं सदी और, और ये सत्रहवीं शताब्दी में जो व्यापारी थे, यूरोपीय व्यापारी, वो अमेरिका पहुंचे। ये मछली मछली और औजार खाल के व्यापार के लिए आए थे, ठीक है। हस्तशिल्प का आदान प्रदान किया गया जो कि खास कबीले के द्वारा बनते थे, और ऐसे आदान प्रदान के लिए अन्य इलाकों में जो उपलब्ध नहीं थे वो यहाँ से लेके बेचे जाते थे। यूरोपीय लोग क्या करते थे, इन स्थानीय लोगों को कभी कंबल दे दिया, कभी बर्तन दे दिए, लोहे के कभी शिकार के लिए बंदूकें दे दी, शराब पिला दी, शराब की वजह से ये ध्वस्त हो जाते थे, ये सारी चीजें, ठीक है। उसके बाद में ये तो बता ही चुका हूँ, बस ऐसे ही थे ये। मेनली जो है गोल्ड रश के बारे में क्वेश्चन आपका रह गया, ठीक है। तो इसमें गोल्ड रश के बारे में मैंने नहीं बताया क्या आपको? अच्छा, शायद इलेवन वाले चैप्टर इसमें होगा गोल्ड रश के बारे में, अभी देखते हैं, ठीक है, नहीं है। बेसिकली एक क्वेश्चन आपका गोल्ड रश का भी बनेगा, अभी मैं आपको समझाता हूँ कैसे। आ, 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 हाँ ठीक है, अभी गोल्ड रश के बारे में क्वेश्चन आपका बनता है कि गोल्ड रश से क्या तात्पर्य, ठीक है, तथा गोल्ड रश के कारण अमेरिका में हुई औद्योगिक वृद्धि को स्पष्ट कीजिए। तो था क्या भाई, तो गोल्ड रश 1840 में संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया में कुछ सोने के चिन्ह मिले, इसी ने गोल्ड रश को जन्म दिया। और जब से ये पता चला कि संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया में कुछ हमें चिन्ह मिले हैं सोने के, सभी के सभी लोग इस आपाधापी में शामिल हो गए। हजारों की संख्या में यूरोपीय लोग इस स्वप्न में कि चुटकियों में उनकी तकदीर समझ जाएगी, वो अमेरिका आ गए। अब अमेरिका जब आए तो यहाँ पे बहुत सारे बदलाव हुए, जैसे पूरे के पूरे अमेरिका महाद्वीप में रेलवे लाइनों का निर्माण शुरू हो गया, ठीक है। और 1870 में कनाडा में और 1865 में रेलवे लाइनें बिछ गई। रेलवे के साज सामान बनाने के लिए उद्योग विकसित होने लगे। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में औद्योगिक नगरों का विकास हुआ। बड़े पैमाने पर कृषि करने वाले यंत्रों का उत्पादन तेजी से बढ़ा। उन 1890 में दुनिया एक अग्रणी उत्पाद के रूप में ये शक्ति बन चुका था अमेरिका, ठीक है। हजारों की संख्या में चीनी श्रमिक की नियुक्ति हुई। प्रशांत महासागर से अटलांटिक महासागर के बीच में जो राज्य विभाजित हुए थे, अब ये बढ़ चुका था क्योंकि आ, मतलब आ, जो बटा हुआ था वो खत्म हो गया, क्योंकि अब जो था वो कोई यहाँ पे फ्रंटियर नहीं रहा था, ठीक है। उसके बाद में ये क्वेश्चन तो आपको समझा चुका हूँ। तो बस ये एक छोटा सा क्वेश्चन था आपका गोल्ड रश के बारे में, वो मैंने आपको समझा दिया।
चलिए आगे बात करेंगे। तो अब जो क्वेश्चन है बच्चों हमारा, ये दर्शाता है कि हमें उन कारणों की चर्चा करनी। पहले चैप्टर क्या है हमारा, चैप्टर है 11 आधुनिकीकरण के रास्ते। अब ये जो आपका चैप्टर है इसको समझाने में लगेंगे पूरे के पूरे कम से कम 20 मिनट, यानी कि पूरा एक घंटा आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, देखो उन कारणों की चर्चा कीजिए जिनके कारण जापान को समृद्ध देश माना जाता है। कौन कौन से कारण है जिसकी वजह से जापान को अमीर देश समझा जाता है? तो लिखेंगे इस तरीके से। सबसे पहला, जापान अमीर देश समझा जाता था क्योंकि जापान चाइना से रेशम का और भारत से कपड़े जैसी जो विलासिता महंगी वस्तुएं हैं इनका आयात किया करता था, अपने पास मंगाया करता था। तो रेशम मंगा रहा है चाइना से, भारत से कपड़ा मंगा रहा है, तो बहुत अमीर होगा ही। अब इन आयातों के बदले में वो क्या करता था, वो चांदी या फिर सोने में कीमत अदा करता था। ठीक है, तो क्या हुआ, इससे पता चल गया कि हाँ भाई ये जो है काफी ताकतवर है, काफी आर्थिक तौर पे मजबूत है। लेकिन जब सोने में चांदी में ये पैसा दे रहे थे, ठीक है, चाइना को रेशम के बदले में और भारत को कपड़े के बदले में, तो इससे खुद जापान की अर्थव्यवस्था कमजोर होने लगी। तो तोकुगावा इसने जो धातुएं थी, कीमती धातुएं, इन पर रोक लगा दी। ठीक है, इन्होंने क्या किया, क्योतो के निशिजन, जहाँ पे एक बस्ती थी जहां से बेसिकली रेशम उद्योग को विकास की विकास के लिए कदम उठाया और रेशम के आयात को कम किया जा सके इसके लिए, यानी कि क्योतो के निशिजन में रेशम उद्योग को विकास किया। ठीक है, ताकि चाइ, जो चाइना है इससे रेशम ना मंगाना पड़े और स्थिति इनकी मजबूत बनी रहे। अब यहाँ पे मुद्रा का इस्तेमाल इन्होंने बहुत तेजी से करना शुरू किया। इससे क्या हुआ कि चावल के शेयर बाजार का निर्माण हुआ, जिससे कि अन्य विकास भी दिखेंगे, जैसे अर्थतंत्र नई दिशा में विकसित होने लगा। ठीक है, और एक बहुत बड़ी बात यह भी है कि पौराणिक कथाओं में ना जापान को द्वीपों का भगवान, ऐसा कहा जाता है कि जापान को द्वीपों के द्वीपों के जो भगवान उसने बनाया, यानी कि पौराणिक कथाओं में ये कहा जाता है जापान और जापान के द्वीपों को भगवान ने बनाया है, और यहाँ पे जो शासक है वो सूर्य देवी के उत्तराधिकारी हैं, इसीलिए एक और इंपॉर्टेंस इसकी यहाँ पे ये जुड़ जाती है। ठीक है भाई, तो कंप्लीट आपको समझ में आ गया ये वाला पार्ट। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब आता है कन्फ्यूशियसवाद से आप क्या समझते हैं। बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है बच्चों, कन्फ्यूशियसवाद। ठीक है, आइए समझते हैं था क्या। तो एक चीनी विचारक थे जिनका नाम था कन्फ्यूशियस। इनके विचारों को और उनके अनुयायियों की शिक्षा को क्या कहते थे, कन्फ्यूशियसवाद। तो क्या है कन्फ्यूशियसवाद? एक चीनी विचारक जिनका नाम था कन्फ्यूशियस, तो इनके विचारों को और इनके विचारों को मानने वाले अनुयायियों को कन्फ्यूशियसवाद कहते थे। इसमें शामिल क्या था, तो इसमें लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार करना, व्यवहारिक समझदारी और उचित सामाजिक संबंधों के सिद्धांत पर यह आधारित हुआ करते थे। ठीक है, इनके विचारों ने चीनियों के जीवन के प्रति रवैये को बहुत अच्छी तरीके से प्रभावित किया। ठीक है, उसके बाद 1860 के दशक में बड़ी तादाद में चीनी विद्यार्थियों को जापान पढ़ने भेजा गया। किस लिए? इन कन्फ्यूशियसवाद के विचारों को समझने के लिए। लोगों ने नए नए विषयों के प्रशिक्षित होने के विद्यार्थियों प्रशिक्षित कराने के लिए विद्यार्थियों को जापान भेजा, ब्रिटेन और फ्रांस में पढ़ने के लिए भेजा ताकि वे नए नए विचारों को सीखकर वापस आए। इसी तरीके से दूसरी जापानी युद्ध के बाद में सदियों पुरानी जो चीनी प्रणाली चली आ रही थी इसको समाप्त कर दिया गया, जो किस पर आधारित थी? जो कि प्रत्याशियों को अभिजात यानी कि सत्ताधारी वर्ग में दाखिला दिलाने का काम करती थी, उसको खत्म कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके से कन्फ्यूशियसवाद के विचार से बहुत से परिवर्तन यहाँ पे देखने को मिले थे। ठीक है बच्चों, चलिए अब आता है क्वेश्चन नंबर हमारा अगला, जिसे बोलते हैं थर्ड, कि जापान की हार के बावजूद वह वैश्विक आर्थिक शक्ति के रूप में कैसे उसकी वापसी हुई, वर्णन कीजिए। आप सभी को पता है कि जापान जब वर्ल्ड वॉर होता है उस टाइम पे अमेरिका के द्वारा इसके दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी, इस पे परमाणु बम गिरा दिए जाते हैं। तो जापान की युद्ध में हार के बावजूद भी इसने कैसे अपने आप को एक वैश्विक आर्थिक शक्ति बनाया, इसके बारे में। अपनी भयंकर हार के बावजूद भी जापानी अर्थव्यवस्था जिस तेजी से पुनर्निर्मित हुई है, उससे हम एक युद्ध एक युद्धोत्तर चमत्कार, युद्ध के पश्चात के चमत्कार के रूप में जान सकते हैं। हालांकि ये चमत्कार से कहीं अधिक था, इसकी जड़ें जापान के इतिहास में पहले से ही नहीं थी। ठीक है, अब हुआ क्या था, कैसे ये बना, इसको समझिए। तो जब युद्ध हो जाता है उसके पश्चात संविधान को एक रूप देना था, गणतांत्रिक रूप की पूरी तरीके से ये लागू हो सके, तो संविधान को औपचारिक स्तर पर गणतांत्रिक रूप भी इसी समय दिया गया था। ठीक है, सरकार, नौकरशाही और उद्योगों के बीच में एक करीब का रिश्ता इसी समय कायम किया गया था। अमरीकी समर्थन और साथ ही कोरिया और वियतनाम में, कोरिया और वियतनाम जंग से जापानी अर्थव्यवस्था को मदद मिली। देखो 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 देखो, सिंपल सा समझो क्या है, संविधान को औपचारिक रूप से गणतंत्र रूप इसी समय दिया गया था। ठीक है, साथ ही सरकार, नौकरशाही और उद्योग, इन सभी के बीच में अच्छा रिश्ता कायम किया गया ताकि विकास अच्छे से हो सके। ठीक है, अब अमेरिका को अपनी गलती का एहसास हुआ तो अमेरिका ने इसे समर्थन दिया। साथ ही कोरिया और वियतनाम जंग में जापान अर्थव्यवस्था को और मदद मिली क्योंकि इसने हथियार वगैरह और चीजों को बेचा था कोरिया और वियतनाम को। ठीक है, 1964 में टोक्यो में ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है, जापान की राजधानी टोक्यो में। तो किसी भी कंट्री में जब ओलंपिक खेल आयोजित होते हैं तो ये उसकी अर्थव्यवस्था के प्रतीक को दर्शाते हैं, तो यानी कि एक मजबूत अर्थव्यवस्था इसकी खड़ी हो चुकी है।
1964 में 200 मील प्रति घंटे से चलने वाली बुलेट ट्रेन, जो कि एक बेहतर सस्ता उत्पाद था, उसका निर्माण हुआ था। एक और ये भी कह सकते हैं कि 1990 तक पर्यावरण से संबंधित कठोरतम नियम यहाँ पे अमल में लाए जाने लगे और इस तरीके से जापान जो हार गया था एक टाइम पे, वो एक बहुत मजबूत आर्थिक शक्ति के रूप में उभर चुका था। ठीक है भाई, तो आई होप कि आपको कंप्लीटली ये वाला क्वेश्चन जापान वाला बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे हम अपने अगले क्वेश्चन की, जो कि आपसे हर बार आठ नंबर में आता है। ठीक है, अब तीन क्वेश्चन अभी मैं आपको बताऊंगा जो आठ आठ नंबर के हैं इस चैप्टर के। ठीक है, तो आइए शुरुआत करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? ओके, अब हम देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। चीनी बहसों में तीन समूहों के नजरिए क्या थे वर्ण के, यानी कि चाइना के बारे में किसी भी बात को लेकर जब बहस होती है तो उसके लिए तीन समूहों के नजरिए सामने आते हैं, वो कौन से थे? तो सबसे पहला समूह है कांग योवेल यानी कि लियांग के चाओ के संबंध में, दूसरा है सन यात सेन के संबंध में, और तीसरा है बच्चों माओ सेतुंग के संबंध में। ठीक है, अब एक एक करके हम समझते हैं कि इन तीनों का चाइना के बारे में क्या कहना है। तो कांग योवेल या फिर जो लियांग के चाओ है, इनका कहना यह है कि व्यवस्था को सुदृढ़ बनाया इन्होंने और इन्होंने आधुनिक जो व्यवस्था है इसको और आगे बढ़ाया। ठीक है, इन्होंने नई सेना और शिक्षा व्यवस्था के निर्माण के लिए नई नई नीतियां अपनाई थी जिससे देश का विकास हो सके, चाइना का विकास हो सके। इन्होंने संवैधानिक सरकार की स्थापना के लिए जो स्थानीय छोटी मोटी विधायिकाएं होती हैं उनका गठन किया, जिससे कि संवैधानिक सरकार चाइना में स्थापित हो सके। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं ये जो समूह है कांग योवेल लियांग किचाओ वाला, ये अच्छा था एक तरीके से अपनी जगह पे। ठीक है, दूसरे राष्ट्र अध्यक्ष बने सन यात सेन। नॉर्मली 1911 में मांचू साम्राज्य चाइना में समाप्त किया गया और निर्विवाद रूप से चाइना के, आधुनिक चाइना के जो संस्थापक हैं वो कौन माने जाते हैं? सन यात सेन ही माने जाते हैं। इनके तीन सिद्धांत थे, कौन से? सन मिन चुई। क्या थे? सन यानी कि राष्ट्रवाद, दैट मीन्स कि मांचू वंश जिसे विदेशी राजवंश के रूप में देखा जाता था उसको सत्ता से हटाना, जो कि सन यात सेन ने कर दिया। मिन यानी कि गणतंत्र में जो सरकार है उसकी स्थापना करना, चुई यानी कि समाजवाद को बढ़ावा देना, यानी कि जो पूंजी का नियमन करे और भूस्वामित्व में बराबरी लाए, ऐसी सरकार को और आगे बढ़ाया जाए, ये इनका मानना था। ठीक है, एंड अदर क्वेश्चन माओ सेतुंग के बारे में, ये क्या कहते थे? ये बेसिकली चीन में इन्होंने ही साम्यवादी पार्टी की स्थापना की थी 1921 में, और इसके बाद में रूसी क्रांति के कुछ समय बाद, कुछ समय बाद, कब? रूसी क्रांति के कुछ समय बाद में। ठीक है, तो माओ सेतुंग के बारे, बारे में पहली बात क्या लिखेंगे कि इन्होंने चाइना में साम्यवादी पार्टी की स्थापना की 1921 में, जो कि कब हुई थी? रूसी क्रांति के 10 साल के बाद हम कह सकते हैं। ठीक है, बेसिकली ये चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के सबसे बड़े नेता माने जाते थे। इन्होंने क्रांति के कार्यक्रम को किसानों पर केंद्रित करते हुए एक अलग रास्ता अपनाया था, ठीक है। उनकी सफलता से चीनी साम्यवादी पार्टी को एक शक्तिशाली राजनीतिक ताकत मिली, जिसने अंततः कोमिंतांग, ये एक ऐसा शासक था चाइना का जो कट्टर था, ठीक है, जो लोगों पर अत्याचार करता था, तो माओ सेतुंग की इस साम्यवादी पार्टी ने उन पर विजय हासिल की, ठीक है। और इन्होंने सामंतवाद को खत्म करने के लिए, भूमि को लागू करने के लिए विदेशी साम्राज्यवाद से लड़े लड़े और अपने कार्यक्रम को आगे बनाए रखा। बस यही सिंपल सी बातें आ जाती हैं, ठीक है। तो तीन बहसों के जो आपके नजरिए हैं, कांग युएबो यानी कि लियांग किचाओ, गणतंत्र के दूसरे राष्ट्राध्यक्ष सन यात सेन और उसके बाद माओ सेतुंग के बारे में, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा से बच्चों, ये प्रश्न आपको सैंपल पेपर में करवा चुका हूं कई बार, लेकिन इस बार थोड़ा और इजी तरीके से आपको समझाऊंगा जिससे कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चीन तथा जापान के द्वारा अपनाई गई आधुनिकीकरण की दो पथों का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। अभी आपको विश्लेषण करके समझाएंगे, लेकिन उससे पहले आ, आ, ठीक है ठीक है विश्लेषण कर ही, कर ही देते हैं क्योंकि और भी अभी क्वेश्चन है। देखो, चाइना के द्वारा और जापान के द्वारा आधुनिकीकरण के जो रास्ते अपनाए गए वो अलग अलग थे। सबसे पहले बात करेंगे जापान की। तो जापान में सबसे पहले यहाँ की हम राजनीतिक सत्ता की बात करेंगे कि पहले यहाँ पे जो शासन था वो कौन करता था, तोकुगावा परिवार, लेकिन तेरहवीं शताब्दी तक। लेकिन बारहवीं शताब्दी आते आते तक असली जो सत्ता थी वो शोगुनों के हाथ में आ गई थी, जो सैद्धांतिक रूप से कैसे शासन करते थे, राजा के नाम पर। उन्होंने इसे और मजबूत बनाया, ठीक है। फिर यहाँ पे मेजियों की पुनर्स्थापना हुई। कैसे, देखो जब शासन को मजबूत बनाया किसने, शोगुनों ने, तो यहाँ पे अर्थव्यवस्था मजबूत हुई, ठीक है। फिर मेजियों की पुनर्स्थापना हुई अठारह सौ सड़सठ अड़सठ के दौरान मेजी वंश का उदय हुआ। इन्होंने जापान में बहुत ही बड़े बड़े बदलाव किए, जैसे कि राष्ट्र के एकीकरण के लिए इन्होंने बहुत सारे कदम उठाए थे, ठीक है। अर्थव्यवस्था का आधुनिकीकरण किया इन्होंने, जिसके लिए इन्होंने औद्योगिक जो स्थापना थी वो की, मजदूरों को प्रशिक्षण दिलाया, अनिवार्य स्कूली शिक्षा कर दी जिससे कि देश को शिक्षा मिले, लोगों को रोजगार मिले और देश की अर्थव्यवस्था बनी रहे, ठीक है। उसके बाद में फुकोकू क्योहो नीति का अनुसरण। ये कैसी नीति थी, ये सरकार की ऐसी नीति नीति थी जिसके तहत देश को समृद्ध बनाया जाए और सेना को मजबूती बनाई जाए, ठीक है। और उसके बाद में शिक्षा प्रणाली का विकास किया गया। बेसिकली मेजियो ने क्या किया था कि लड़के और लड़कियों के लिए स्कूल में जाना अनिवार्य कर दिया था, ठीक है। और ये कहा कि पढ़ाई की जो फीस है वो बहुत ही कम रखेंगे और आधुनिक विचारों पर जोर दिया गया, ठीक है। और राज्य के प्रति निष्ठा और जापान के इतिहास के प्रति अध्ययन, इसी पर मेनली बल दिया गया था, ठीक है। एक तरीके से राजनीतिक व्यवस्था ने, मेजियों की पुनर्स्थापना ने, फुकुओका की नीति ने, शिक्षा प्रणाली ने जापान को तेजी से विकसित करने में सहायता प्रदान करी, ठीक है।
और हाँ, एक व्यापार भी आ जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि जापान को अमीर देश समझते थे, क्योंकि वो चीन से रेशम, भारत से कपड़े जैसे विलासिता की वस्तु का आ, वो कहता था आयात, और बदले में उन्हें चांदी और सोना देता था। हालांकि वो बात अलग है, बाद में उसे बंद कर दिया। अब बारी आती है चाइना की। चाइना क्या करता था? बेसिकली जब होती है चीनी क्रांति 1911 में, तो 1911 में चीनी क्रांति के पश्चात एक अंतिम राजवंश होता है चाइना का, जिसको बोलते हैं चिंग राजवंश। इसकी अब पूरी तरीके से समाप्ति हो गई 1911 में। अब चाइना एक गणतंत्र देश बन चुका था और ये विकास करने लगा। ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत हुई सन यात सेन के तीन सिद्धांतों की, जिससे सन मिन चो यानी कि राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया गया, गणतंत्र या फिर गणतांत्रिक सरकार की स्थापना की गई और समाजवाद को बढ़ावा दिया। ठीक है, इसी तरीके से माओ सेंसुंग ने साम्यवाद को खत्म करने के लिए कहाँ पे नए अड्डे येनान में उसको सामंतवाद, बेसिकली सामंतवाद को खत्म करने के लिए, भूमि सुधार को लागू करने के लिए और विदेशी साम्राज्यवाद से लड़ने के लिए अपना कार्यक्रम बनाया और इसे आगे लेते चले गए और इससे जापान जो चाइना था वो विकसित होते गए। ठीक है, 19वीं और 20वीं शताब्दी में जो चाइना था इसने ऐसी परंपराओं को ठुकराया जिससे राष्ट्रीय एकता और सुदृढ़ता को बल ना मिले, ऐसी परंपरा को ठुकराया। उसकी जगह ऐसी परंपराओं को अपनाया इसने जिससे राष्ट्रीय एकता को बल मिले और वो तेजी से विकसित हो। ठीक है, लोगों को अधिकार और सत्ता देने की बात कही गई, परंतु वास्तव में केंद्रीकृत राज्य की स्थापना की गई जिससे लोगों को भी लगे कि हाँ भाई देश हमारा विकास कर रहा है। ठीक है, यहाँ पर दमनकारी राजनीतिक व्यवस्था लागू हुई। चाइना में आज भी दमनकारी राजनीतिक व्यवस्था लागू की गई है, जिससे शिक्षा का विस्तार तो हुआ, लोगों के बीच में जागरूकता तो पैदा हुई, लेकिन फिर भी ये दमनकारी नीति चलती रही। बाजार संबंधी सुधारों के द्वारा आर्थिक दृष्टि से ताकतवर बनने में सफलता इनको प्राप्त हुई और ये पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, तो जब बारी आएगी इस क्वेश्चन की कि जापान ने कैसा अपना आधुनिक कैसे अपना आधुनिकीकरण किया, तो इसकी व्यवस्था, राजनीतिक, मेजी की स्थापना, फुकुओका केहो नीति, शिक्षा प्रणाली का विकास और व्यापार। एंड द लास्ट चाइना क्रांति, सन्यास के तीन सिद्धांत, माओ सेतुंग, अनदर जो पार्ट्स है वो आपके यहाँ से। ठीक है, अब आता है हमारा अगला क्वेश्चन जो कि आपका 8 नंबर में भी आ सकता है। क्वेश्चन क्या बहुत अच्छा है, न्यू टॉपिक पे बेस्ड है। ताइवान का लोकतंत्र में परिवर्तन एक नाटकीय मोड़ रहा है, वर्णन कीजिए। बिल्कुल ठीक है बात भाई कि ताइवान का जो लोकतंत्र में रूपांतरीकरण है वो बहुत ही नाटकीय रूप से हुआ है। अब ये नाटकीय रूप से कैसे हुआ है ये समझाना है हमें, तो आइए समझते हैं भाई कैसे हुआ था। लिखेंगे, ताइवान चीन का ही एक भाग है, लेकिन अठारह सौ चौरानवे पचानवे में जापान के साथ जब लड़ाई होती है तो ये जो हिस्सा होता है वो चीन को जापान के हाथ में सौंपना पड़ जाता है और तब से ये जापान का उपनिवेश बना हुआ है ताइवान। ठीक है, चीन चीनी साम्यवादी दल से पराजित होकर चियांग काई-शेक 1949 में कहां भाग आते हैं? ताइवान भाग आते हैं। क्यों भाई? क्योंकि वहां पे एक लड़ाई होती है, ठीक है, किसकी? साम्यवादी दल से, किसकी? चियांग काई-शेक की। तो ये ताइवान ताइवान भाग आते हैं और यहाँ पे ये चीनी गणतंत्र जैसी एक शासन व्यवस्था की स्थापना करते हैं, ठीक है। ताइवान का लोकतंत्र रूप एक नाटकीय रहा, कैसे? क्योंकि जब 1975 में चियांग काई-शेक की मृत्यु होती है तब जाके धीरे धीरे यहाँ पे 1800 यहाँ पे लोकतंत्र लोकतंत्रीकरण जो मजबूत होता है। कैसे? अठारह में यहाँ से फौजी कानून हटा लिया जाता है। अब ये फौजी कानून ये था कि कोई भी जनता के जनता जो है, लोग जो है वो सरकार का विरोध नहीं कर सकते, सरकार के खिलाफ कुछ बात बोल नहीं सकते। तो अठारह सौ सतासी में जब एक सेकेंड चियांग काई-शेक की मृत्यु होती है 1975 में और यहाँ लिखा है अठारह सौ सतासी, कुछ मिस्टेक है, थोड़ा चेक करते हैं एक बार, ठीक है। तो ताइवान के बारे में आपकी बुक में हम देखते हैं कि बुक में क्या डेट दी हुई होगी, क्योंकि मुझे लग रहा है कि वहां पे थोड़ा सा ना रॉन्ग वो डेट है मेरे हिसाब से, है ना। एक बार हम उसको देख लेते हैं कि ताइवान के बारे में क्या दिया गया है, ठीक है। अफीम युद्ध के बारे में बच्चों आपका क्वेश्चन बनेगा, आप उसे जरूर याद रखिएगा, ठीक है। हाँ एक सेकेंड देखते हैं, ठीक है, हमें यहाँ पे डेट दी हुई है कितनी, 1975 में, ठीक है, ओके, हाँ बिल्कुल ठीक है। 1975 में चियांग काई-शेक की मौत के बाद धीरे धीरे शुरू हुआ था। अठारह सौ सतासी में जब फौजी कानून हटा लिया गया था तथा विरोधी दलों को कानूनी इजाजत मिल गई थी, इस प्रक्रिया ने गति पकड़ी। किसने? लोकतंत्रीकरण ने फिर गति पकड़ी, ठीक है। पहले स्वतंत्र मतदान किया गया और स्थानीय जो ताइवान थे, ताइवानी लोग थे, इनको सत्ता में लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई, ठीक है। राजनयिक स्तर पर अधिकतर देशों को व्यापारिक मिशन के लिए ताइवान, व्यापारिक मिशन ताइवान में ही फैलने लगे। उनके द्वारा ताइवान में पूर्ण राजनयिक संबंध और दूतावास रखना संभव नहीं है। क्यों भाई? क्योंकि आज भी ताइवान को चाइना का हिस्सा माना जाता है, हालांकि वो जापान का उपनिवेश जरूर है, लेकिन माना हिस्सा चाइना का जाता है। और जिस पर चाइना की नजर है कोई गलती से उसकी तरफ उठाकर देख नहीं सकता है, ऐसा चाइना का मानना है, ठीक है। ताइवानी व्यापारी और निवेश मुख्य भूमि में बड़े पैमाने पर हो रहा है और आवागमन काफी अधिक सहज हुआ। किसकी वजह से? ताइवान में व्यापार और मुख्य निवेश भूमि की वजह से, ठीक है। संभवतः चीन ताइवान को एक अर्ध स्वायत्त क्षेत्र के रूप में स्वीकार कर लेने में सहमत हो जाएगा अगर ताइवान पूर्ण स्वतंत्रता के लिए कोई कदम से परहेज कर दे कि ताइवान को चाइना अपना सकता है, लेकिन तब जब ताइवान ये कह देगा कि हम तुम्हारे ही होके रहेंगे, तो अगर थोड़ा कदम उठाएगा तो हम उसे जापान से आजाद नहीं कराएंगे, ये कहता है, ठीक है। तो लोकतंत्रीकरण ताइवान का कुछ इस तरीके से होता है, जो कि आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ गया, ठीक है बच्चों।
चलिए अब आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन है, सन यात सेन और चियांग काई शेक के नेतृत्व में चीन में जो गणतंत्र की स्थापना हुई, आपको इसका वर्णन करना है। कैसे? यानी कि एक तो सन यात सेन थे और एक चियांग काई शेक थे, तो इन दोनों के ही नेतृत्व में चाइना में गणतंत्र की स्थापना होती है, कैसे होती है ये समझाना है। देखिए सन यात सेन उन्नीस सौ ग्यारहवें में, 1911 में बेसिकली मांचू साम्राज्य समाप्त हुआ और सन यात सेन के नेतृत्व में ही चाइना में गणतंत्र की स्थापना हुई। ये निर्विवाद रूप से आधुनिक चाइना के संस्थापक माने जाते हैं। इन्होंने तीन तरीके के सुधार किए, सनमिन चुई, ठीक है, ये जो कि मैं आपको समझा चुका हूँ, तीन तरीके के उन्होंने सुधार किए थे, ठीक है, ये आपको बता ही दिए हैं। और सन यात सेन के जो विचार थे यही कुओमिन्तांग के राजनीतिक दर्शन का आधार बने। उन्होंने कपड़ा, खाना और घर, परिवहन, इन चार बड़ी जरूरतों को रेखांकित किया। किसने? कुओमिन्तांग ने, ठीक है, किसके आधार पे? सन यात सेन के विचारों के आधार पर, ठीक है। तो सन यात सेन के बारे में कुछ ज्यादा नहीं, बस इतना ही पार्ट है। फिर बारी आती है चियांग काई शेक के बारे में। चियांग काई शेक ने कैसे क्या किया था? तो सन यात सेन की मृत्यु के पश्चात ही चियांग काई शेक को कुओमिन्तांग के नेता बनकर उभरे थे, ठीक है। उन्होंने, किसने? चियांग काई शेक ने बड़े-बड़े सैन्य अभियान के जरिए वाल्स यानी कि स्थानीय नेता जो थे इनकी सत्ता छीन ली और उसको अपने नियंत्रण में कर लिया और एक तरीके से इन्होंने साम्यवादियों को खत्म कर दिया, ठीक है। तो ये प्रक्रिया जब चल ही रही थी, आगे चल के इन्होंने और भी कदम उठाए। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे, यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, जैसे कि उन्होंने सेकुलर और विवेकपूर्ण इहलौकिक कन्फ्यूशियस की हिमायत की, लेकिन साथ ही राष्ट्र का सैन्यीकरण करने की कोशिश की थी। और ये कह सकते हैं कि इन्होंने ना एकताबद्ध व्यवहार की प्रवृत्ति को अपनाया कि सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर रहें और महिलाएं जो हैं ये भी इनके, इनके साथ भी अच्छा बेसिकली व्यवहार किया जाए, ठीक है। ये अच्छे अच्छे जो है सुंदर सुंदर बच्चे पैदा करें, ठीक है। स्थिर सतीत्व, रूप रंग, वाणी और काम और उनकी भूमिका को घरेलू स्तर पर सही रूप से देखने पर जोर दिया। मतलब क्या है? मतलब ये था चियांग काई शेक का कि सभी व्यक्ति एक साथ मिलकर रहें, महिलाओं को चार सदगुणा पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया, यानी कि कम से कम चार बच्चे जन्म दो, ऐसा उन्हें प्रेरित किया जाता था, ठीक है। महिलाओं के लिए सतीत्व, उनका रूप रंग, उनकी वाणी और उनकी काम की भावना और उनकी घरेलू भूमिका को और मजबूत किया गया, ठीक है। साथ ही सामाजिक और सांस्कृतिक बदलावों में स्कूल और विश्वविद्यालयों ने फैलने में बहुत ही ज्यादा मदद की। इसी के साथ नए विचारों से, नए विचारों के साथ ही गांधी और तुर्क में आधुनिकता संपन्न नेता कमाल अतातुर्क जैसे, क्या नाम है? कमाल अतातुर्क है, क्या नाम है ये? वर्फक कुछ गलत है, अतातुर्क नाम सुनिएगा, अतातुर्क, ठीक है ना, यानी कि वाह का जो है वो ता पे ला दो, वाह हटा दो बस, ठीक है। तो इस नेता ने अवगत कराया और 1926 में केवल 200 प्रांतियों से बढ़कर 1934 में 2 लाख प्रांतियां बन गई, किसकी? नए विचारों की, ठीक है, ये चीजें थी।
ओके वेल, एक घंटा हमारा बच्चों कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इस एक घंटे में हमने अपने तीन चैप्टर की एक नंबर की तैयारी कर ली, बहुत ही बढ़िया वाली क्या भाई। तो आपको इस बारे में समझ में तो आ ही गया होगा सारी की सारी चीजें, ठीक है। तो ये आज का जो हमारा वीडियो था बच्चों, आई होप कि आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा, जिसमें आपको हर एक क्वेश्चन जितना हो सकता था उतना इजी से इजी तरीके से मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। अगर आप सभी को अपने पिछले जो चैप्टर हैं, chapter second, chapter third, chapter fifth, chapter जो आपका सिक्स्थ वाला है, इसकी वीडियोस देखनी है तो आई बटन में आपको लिंक दे देंगे, यहां से देख लेना, या फिर आप चाहो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पार्ट वन का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लेना, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को बच्चों में यहीं पे एंड करते हैं। आई होप बच्चों कि आप सभी को आज की ये जो वीडियो है बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी है तो क्या कीजिए, आज जितना हो सके आप उतना इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आप जितना ज्यादा लाइक करोगे बच्चों उतना ही ज्यादा हमारा नेक्स्ट लेवल तक मोटिवेशन बढ़ जाता है ऐसी वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। तो लाइक करो यार, लाइक करने में जाता है क्या, वीडियो को लाइक करो, खत्म कहानी, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करो और साथ ही जितना हो सके अपने सभी दोस्तों के साथ उस वीडियो को शेयर भी कर दो, ताकि वो भी आपकी मदद से अपनी तैयारी अच्छे से कर सके। बाकी आपको वीडियो कैसी लगी आप सभी बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर दीजिएगा, इससे मुझे पता चल सके कि हाँ भाई बच्चों को सारी चीजें समझ में आ रही है नहीं, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।